हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक टू मैं यूटूब चैनल दूस्तो आज मैं रंगुली बना के आपको बताऊंगी तो चलिए हम रंगुली बनना सुरू करते हैं आप मेरी चैनल को सब्क्राइब को दीजिए बैल आइकन को दबा दीजिए तक कि मेरे लेटिस्ट वीडियो आप तक पहुंस सके सबसे पहले तो प्रेंड चलिये हम आज रंगुली बनाते हैं तो सबसे पहले हम एक चॉक की सहता से ड्रॉइंग ऐसया है हम ड्राइंग करने के बाद हम इसमें कलर को भरेंगे यह बहुत ही सिंपल डिजाइन मैं बना के दिखा रही हूं फ्रेंड ताकि कोई भी बना सके मेरे फर्स पे थोड़ी चौक का कलर नहीं आ पा रहा है बिल्कुल पतली इसी चौक है तो नहीं हो पा रहा है पर यह आपको जह बन जाएगा तो आप उपरी तरह से भी देख सकते हैं कि किस तरह के से यह बना हुआ है आप इसका स्क्रीन सोट लेके भी आप देख सकते हैं तो हम इस तरह से हम पहले चौक से पूरे ड्राइंग कर लेंगे जिब ड्राइंग हमारी पूरी हो जाए उसके बाद ही हम इसमें कदर भरेंगे प्रेंड आज धनतीर इसका दिन भी है और मुझे मार्केट भी जाना है सामको सौपिंग के लिए देखते हैं कि मैं कल सौपिंग सामको में क्या क्या लेकि आती हूँ मैं आपके साथ सेयर करूंगी जो मैं आज धनतीर की दिन में कुछे कुछ किचन के लिए सामान खरेदना है तो मैं वो लेने जाओंगी हमारी ट्रॉयंग पूरी वाली है अपहमारी ट्रॉयंग तो पूरी हो जा रही है उसके बाद हम मैं कलर भरेंगे हम ज्यादा कलरों का यूज नहीं करेंगे, बहुत कम कलरों से ही इसे कंप्लीट करेंगे, तब इस के अंदर हम कलर भरना सुरू करते हैं, तो हम एक एक करके सारे खानों भी कलर भरेंगे, तब पहले हम ब्लू कलर का यूज करते हैं, ब्लू कलर को हम भर लेंगे इसमें, इक खाने भी हम ब्लू कलर को भरेंगे, हमारी ये ब्लू कलर हो गया है, तब हम इसमें दूसरे वाले मोर पे हम ये ग्रेन कलर भरेंगे, तो इतने कदर हमने भर चुके हैं, अब हम आगे बढ़ते हैं, हम इसमें कुछ और डिजाइन डाल देते हैं, जाओा एंगे बढ़ते हैं, दो जाओा जेते हैं, पेक घभरेंगे लेएक गजए सावाब। कोई भी छोटी धकन के साहता से हम इसे एक टिक को हम आगार दे लेंगे और हम आगे बढ़ते हैं तो देखिए हम इसमें और कुछ कलर भरते हैं इस मोर पे हम अब हम इसे उपर से वाइड कलर दे देंगे वाइड कलर हमारा जब चार तरफ हो जाएगा तो इसका पूरे डिजाइन अच्छे से दिखने लगेगा निखे हम उने काफी भर लिया है इसमें बिंदी बिंदी कर देंगे तो जिससे इसकी खुबसूर्ती और बडशाएगी उसके बाद हम थोड़ी और इसमें इसका डेकुरिशन और करेंगे कोई भी एक सीख ले लिजे या फिर कोई भी एक हाँ सीख से ही आपका काम चल जाएगा आपिस बिंदी को खेच दीजेगा तो एक अच्छा डिजाइन बन जाएगा और फिर इस तरह के से हम कुछ और गोल्ड डिजाइन बना के उसे और सजा सकते हैं तो दोस्तों मेरा ये रंगोली कैसा लगा आपको कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक कर दें तो थैंक यू वेरी मॉच वीडियो देखने के लिए बाबाई टी कियर